तो फ्रेंज वेल्कूं टो माई चानल से भी कॉंसेट आज हम दगेंगे हाउ टू फाइंड आउ टी कॉंटिटिटी और नंबर्स ऑफ ब्रिक इन वाल और ब्रिक मैशनरी राइट तो कोई भी ब्रिक मैशनरी वर्क है उसके अंदर कितनी ब्रिक आ सकती है अगर एक्रिस्टिंग वाल है तो उसके अंदर कितनी ब्रिक यूज हुई है अगर वह हमें फाइंड करना है तो हम इसली फाइंड आउट कर सकते हैं जो आज मैं आपको बताऊंगा कि हमें कैसे फाइंड करना है नंबर् सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि क्वांटिटी ओप मैसिनरी मतलब ब्रिक मैसिनरी फाइंड करूंगा अकर मुझे इसका वॉल्यूम फाइंड करना है क्वांटिटी फाइंड करने है तो मैं का करूंगा एल इंटो बी इंटो एच तो इसका वॉल्यूम क्या आएगा वन इसने width motor कितनी है नॉर्मली हमारी जो स्टांडर साइज ऑफ ब्रीक और यह नॉर्मल साइज और स्टांडर साइज क्या होती है 19 cm by 9 cm by 9 cm without motor right but हम quantity defined करने के लिए numbers of brick find के लिए हम क्या कौन सी साइज लेते हैं width motor size लेते हैं जो हमारी 20 cm by 10 cm by 10 cm होती है 20 cm उसकी length होती है 10 cm उसकी width होती है 10 cm उसकी height होती है जो उपर का पार्ट होलो पोशिन होता है उसे हम फ्लोग कहते हैं तो हम फाइन करेंगे numbers of brick in 1 meter number of brick in 1 meter volume of machinery मतलब machinery का कितना volume है तो हमारा कितना है 1 meter cube और जो size of brick है with motor वो कितनी है 20.20 यह हमारा meter में है तो हमें इसे meter में convert करना पड़ेगा centimeter 0.2 into 0.1 into 0.1 तो 500 brick मतलब क्या है 1 meter cube में जो brick machinery उसके अंदर हमारी जो bricks आती है वो कितनी है 500 1 meter cube में 500 तो 2 meter cube में कितना हुआ 2000 तो एक्जामपल लेते हैं एक एक्जामपल ले लेते हैं तो सपोज यह मेरी brick machinery है यह wall है जिसकी land 2 meter है height 1.5 है और width इसकी 0.2 है तो तो इसका volume निकलेंगे volume of machinery कितना आएगा 2 2 into 1.5 into 0.2 जो इसकी width है तो टोटल वाल्यूम कितना है यह 0.6 meter cube right 0.6 meter cube जो यह wall है उसका volume आया तो numbers of brick in 0.6 meter cube in 0.6 meter cube कितना आएगा 0.6 divided by standard size of brick with motor तो कितना आएगा 300 bricks right okay तो किसी भी जो wall है उसका volume find करना है तो इसली आप find out कर सकते है by dividing the volume of brick machinery by the standard size of brick with motor right that is 20 cm by 10 cm by 10 cm